नमस्कार इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ की इंग्लिश की बुक माई बुक ओफ इंग्लिश से लेसन ट्वैल्ड दा अनलखी फेस की बुक एक्सरसाइज करेंगे पेस नमबर 119 complete the following sentences by choosing the appropriate option complete the following sentences यानि कि नीचे दिये गए sentences वाक्या पूरे करो by choosing चुनते हुए the appropriate option option होता है विकल्प appropriate उचित उचित विकल्प चुनते हुए तो यहाँ पर फरस्ट है the doctor was called the doctor was called और देखिए इसके लिए यहाँ पर option दे रखे हैं a. to examine अकबर और b. to examine the queen queen मतलब रानी रानी को अकबर को देखने के लिए या रानी को देखने के लिए तो किसके check-up के लिए आये थी डोक्टर to examine the queen queen यानि कि रानी बिमार हुई थी तो उनको check करने के लिए डोक्टर बुलाए गए थे second है अकबर ordered a fresh meal because अकबर ने आदेश दिया एक ताजे भोजन के लिए because क्योंकि option है his meal was not tasty उसका भोजन स्वादिस्ट नहीं था और his meal had got cold उसका भोजन थंडा हो गया था तो option B क्योंकि उनका भोजन थंडा हो गया था इसलिए उन्होंने ताजे भोजन का order दिया था अकबर fell ill अकबर विमार पड़ गए because क्योंकि he didn't he hadn't eaten anything the whole morning क्योंकि उन्होंने सुभह कुछ भी नहीं खाया था he had seen हीराचंद's face तो उन्होंने हीराचंद का चहरा देख लिया था तो क्या आएगा A इसका option A आएगा कि उन्होंने सुभह से कुछ भी नहीं खाया था और next है हीराचंद's last wish was हीराचंद की जो last अंती मिच्छा थी वो क्या थी 2C बीरबल और 2C अकबर क्या थी यहाँ पर अकबर को देखने की अकबर से मिलने की next है vocabulary part read the following sentence नीचे दी गए sentence वाक्या पढ़िये from the story जो की कहानी से लिए गई है it was said यह कहा गया है that anyone कोई भी who saw his face would go without food that day जो कोई भी उसका चहरा देख लेता है तो उसे पूरा धिन भोजन नहीं मिलता in this sentence इस वाक्या में the words in bold जो bold है anyone और without anyone and without are formed by joining two words दो शब्दों का जोड़ कर बनाई गए है देखे anyone anyone with out without तो एनी plus one anyone with plus out without इसी तरह से इनको हम कहते हैं compound words जब दो words से मिलकर एक word frame किया जाता है बनाया जाता है तो उसको हम कहते हैं compound words तो यहां पर now form form का मितलब होता है बनाओ now अब बनाओ compound words by using words from the box जो यह box में दे रखे हैं इनके यूज करते हुए नीचे दे रखे हैं इन words के साथ मिला कर इनको हमें क्या बनाने है compound words बनाने है तो चली बनाते हैं देखें फर्स्ट वर्ड है head head और यहां पर wash wash का मितलब होता है धोना made बनाया white जोड़ा table मेज word शब्द day दिन hood thing चीज या वस्तू lines lines head तो इसको हम जोड़ेंगे lines के साथ head lines मुखे समाचार होते हैं तो उनको हम बोलते head lines pass देखें यहां पर है word password white wash white wash क्या होता है सफेदी रंगरोवन home maid घर का बना हुआ home maid घर का बना हुआ childhood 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 क्या होता है बचपन time table timetable क्या होता है समय सारणी world wide world wide दुनिया भर में anything anything कोई भी चीज every day every day प्रती दिन headlines मुखे समाचार password पासवर्ड white wash सफेदी home maid घर का बना हुआ childhood बचपन timetable समय सारणी worldwide संसार में anything कोई भी चीज यवस्तू every day प्रती दिन page number 120 make as many compound words as you can by combining words from the box one has been done for you यह देखे news और paper को मिला कर यहां पर बन गया newspaper तो इसी तरह से हमें यहां पर और भी compound words बनाने हैं अब यहां पर हम देखते हैं brush और brush के साथ क्या मिला सकते हैं हम यह देखे tooth है तो इसको हम पहले लिखेंगे tooth brush क्या बन गया अगला हमारा tooth brush next है anyone anyone मतलब कोई भी और sum के साथ भी one जोड देंगे तो एक और compound word बन जाएगा someone someone का भी मतलब होता है someone कोई भी और फिर है अब यह देखे grand है और mother है तो हम इसको इकठा लिख सकते हैं grand mother और यहां पर देखे grand daughter और ग्रेंड फादर ग्रेंड फादर एक word को आप कितनी भी आप कितनी बार भी use कर सकते हैं और उसके बाद हम key board यह some है और यहां पर where है तो यहां पर आजाएगा somewhere कहीं भी और something something कोई चीज और some को फिर से हम how के साथ जोड़ देंगे some how कैसे भी इस तरह से हम इनको compound words में convert कर सकते हैं बदल सकते हैं इनकी साहता से ये हम compound words बना सकते हैं read the following words disobey impossible unlucky यहां पर they begin the prefixes dis im un as known as shown below देखे disobey क्या है dis jama obey impossible in jama possible unlucky unjama lucky और फिर है make the opposite opposite क्या होता है उल्टे उल्टे शब्द of the following words नीचे दिये गए जो शब्द हैं इनके opposite बनाने हैं by adding appropriate prefixes जिस जिस तरह से यह prefix लगाए गए हैं dis, im, un इसी तरह से इन words में हमें prefix लगाने हैं और प्रोपर टेबल में लिखते हुए किसके आगे dis लगेगा, किसके आगे im लगेगा और किसके आगे un लगेगा उनको लिखते हुए हमें क्या बनाने हैं? उनके opposite words बनाने हैं अब यह देखिए, first word है connect connect के साथ हम कौन सा prefix लगाएंगे? आप बताईए comment करके आप लिख सकते हैं मुझे बता सकते हैं अब connect के साथ हम लिख सकते हैं तो disconnect, dis लगाएंगे क्योंकि इसी के नीचे हम इस word को फिर लिखेंगे disconnect अब है proper proper कौन से उसमें आएगा? proper आएगा यहाँ पर improper, proper का उल्टा क्या होता है? improper honest honest कहाँ पर आएगा? honest होता है यहाँ पर dishonest happy unhappy mortal mortal कहाँ पर आएगा? immortal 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 mortal अब यह देखें यहाँ पर im आया है m और m इसका आया है mortal का दो बार double m आएगा यहाँ पर यह आप spelling ध्यान से लिखेंगे फिर है known unknown काइड अनकाइड अपियर यहाँ से शुरू करते हैं वापिस इधर से चलेंगे अपियर डिस आपियर moral immoral जो m से start होते हैं यह देखें उनमें double m हो जाता है grace grace कहाँ पर आएगा disgrace clean unclean unclean perfect imperfect और उसके बाद है able disable balance imbalance here are more prefixes are used to make opposite in i-r i-l examples incorrect incomplete invisible illegal illiterate eligible और उसके बाद है page number 121 fill in the blanks मतलब खाली स्थान भरो with the opposite forms opposite ultra sharp forms of the adjectives adjectives given in the bracket जो कि आपको bracket में दे रखे हैं यहां पर तो mandeep is weak in studies mandeep है जो वो पढ़ाई में कमजोर है because क्योंकि he is dash in class वो class में नहीं आता regular नहीं है तो regular के साथ हम क्या बनाएंगे कौन सा prefix लगाएंगे irregular i-r और फिर लिखनी है regular की spelling regular don't leave your work incomplete complete के साथ हम कौन सा लगाएंगे incomplete the teacher advised the child to improve his writing because it was teacher ने बच्चे को सला दी अब उसकी writing सुधारने के लिए क्योंकि इट वस डैश लिजिबल तो इसमें हम कौन सा लगाएंगे i-l और लिजिबल इलिजिबल no one test a dash person honest है honest के साथ हम लगाएंगे dishonest next है i am dash to come to school today because of my sickness मैं अपनी बीमारी के कारण आश्कूल में आने में ऐसमर्थ हूँ able, disable या unable i am unable u-n-a-b-l-e unable i am unable to come to school today because of my sickness if you work hard अगर तुम भेनत करते हो न thing is impossible i am और फिर लगाना है हमें possible next है write words with the same sound but different in meaning देखे same sound same sound but different in meaning and spelling spelling भी अलग होनी चाहिए meaning भी अलग होना चाहिए लेकिन sound एक जैसी होनी चाहिए one has been done for you जैसे यह है whole यह w से start होता है लेकिन इसमें w silent है इसको हम read करते है whole और whole के साथ यह देखिए हम लगाएंगे इसका same sound है whole लेकिन इसकी spelling भी अलग है और इसका meaning भी अलग है whole मतलब complete सारा और यह whole होता है चेद और यह है birth और इसका हम लिख सकते है यह birth है जो rail का डिबब होता है वो वाला और birth होता है जन्म fair और fair का हम लिखेंगे fair fair मतलब साफ और fair होता है bus का किराय bus आदी का किराय सफर में जो हम bus की टिकट train की टिकट लेते हैं वो no no मतलब जानना और इसका same sound word होता है no इसका मतलब होता है नहीं by by के द्वारा by मतलब के द्वारा और इसका हम लिख सकते हैं by by खरीदना new new मतलब नया और इसका same sound word होगा new जानना जाना see देखना और see समुद्र heel भरना और ये heel होती है ad made बना हुआ और made यानिकी जो servant होती है नोकरानी scent भेजा और s, c, e, and, t scent पर्फ्यूम वाला scent और wood wood गागेगी होता है जो और इसका same sound word with different meaning क्या होगा wood लकडी of बन्द और of काके की so इसलिए और so मतलब बीज बोना made नोकरानी और made बना हुआ sale और इसका हो जाएगा sale यानिकी जो sale लगती है next है grammar read the sentence let's call birbal here let's has been used to make a suggestion suggestion यानि कि सुझाव that they should call birbal कि यहाँ पर let's से सुझाव दिया गया है कि let's call birbal कि सुझाव दिया गया है कि हमें birbal को बुलाना चाहिए let's always followed by a verb हमेशा let's के साथ यूज होता है in first form जो कि verb की first form होती in above example let's is followed by the verb call जैसे let's call let's के साथ हमेशा verb की first form आती है और so we can have और इसलिए हमें let's play let's work let's play यानि to express the suggestion to play खेलने का suggestion दिया गया है let's work में काम करने का suggestion दिया गया है let's के साथ play की first form है let's के साथ work की first form है तो आज की वीडियो में इतना ही next हम अगली वीडियो में करेंगे जब तक आप इस काम को अपनी कोपी में अच्छे से कीजिए और इसको अच्छे से समझते हुए याद करें thank you अच्छे से समझते हुए